तो दोस्तों, चाइना अपने बेड़े के लिए कई तरीके के जहाजों का निर्माण कर रहा है, जिनमें type 075 landing helicopter dock जैसे जहाज़ भी शामिल है। बेसिकली ये एक तरीके के हेलीकॉप्टर कैरियर है और चाइना हाल ही में ही अपने बेड़े में ऐसे दो जहाजों को शामिल किया है। और रिपोर्ट में अब बताया जा रहा है कि चाइना के द्वारा अपना पहला type 075 helicopter carrier के लिए South ₡hina Sea के अंदर पहला मिलिट्री अभ्यास को आयोजित किया गया। दोस्तों, चाइना के जो type 075 landing helicopter dock है, असल में इस क्लास के अंतर्गत चाइना आठ जहाजों का निर्माण करना चाहता है और टोटल ऐसे दो जहाजों को एक्टिवेट करने के अलावा तीसरा जहाज़ को चाइना फ़िलहाल अंडर सी ट्रायल रखा है। और दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि जिन दो जहाजों को चाइना के द्वारा अपने बेड़े में शामिल किया गया, उन दोनों को ही चाइना साल 2021 में अपने बेड़े में शामिल किया, जिनमें से पहला जहाज़ Hainan को 23 अप्रैल 2021 में चाइनीज़ बेड़े में शामिल किया गया और ये South चाइना फ्लीट में है, जबकि दूसरे जहाज़ गोंगजी को 26 दिसंबर 2021 के दिन ईस्ट सी फ्लीट में शामिल किया गया। दोस्तों, चाइना के ये लैंडिंग हेलीकॉप्टर डॉक को अगर देखा जाए तो ये तीस हज़ार से चालीस हज़ार टन के एक ऐसा जहाज़ है जिसका लंबाई 237 मीटर मतलब 778 फीट के आसपास है और चौड़ाई करीबन 36 मीटर मतलब 118 फीट के आसपास है। और चाइना इन जहाजों को अमेरिकी नेवी के वाप्स क्लास और अमेरिका क्लास के जहाजों के साथ कंपेयर करता है। पर अगर जहाज़ के फीचर्स को देखा जाए तो ये अमेरिकी नेवी के जहाजों से काफ़ी पीछे भी है और आपको जान के हैरानी होगा कि पहला जहाज़ मतलब Hainan को जब कमीशन किया गया था तो उससे कुछ महीने पहले इस जहाज़ को निर्माण करने वाले डॉकयार्ड में आग भी लग गया था और रिपोर्ट में यह भी बताया जाता है कि जहाज़ को भी इससे नुकसान पहुँचा था और जहाज़ में भी आग फैल गया था। चाइना द्वारा यह भी बताया जाता है कि इन जहाजों में खाली हेलीकॉप्टरों को कैरी करने का क्षमता नहीं है, बल्कि इसमें कुछ हथियारों को भी लगाया गया है, जिनमें H P J eleven thirty millimetre के क्लोज इन वेपन सिस्टम और H Q ten surface to air missile है, जबकि जहाज़ के एयर विंग में तीस अटैक हेलीकॉप्टर को संभालने का संभावनाओं को भी बताया जाता है। और चाइना का यह भी दावा है कि इसके जो हैंगर है, उसे भी एक आधुनिक हैंगर के रूप में बनाया गया है ताकि हेलीकॉप्टरों को यहीं पे ही छोटे मोटे मरम्मत किया जा सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।